कुल 102 प्लेयर्स होने वाले हैं रिटेन pro kabaddi season 11 के ऑक्शन से पहले। आइए इस वीडियो में सभी टीम के Probable Retained Players के बारे में जान लेते हैं। शुरुआत करते हैं डिफेंडिंग चैंपियंस Puneri Paltan के साथ। एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में चार खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे जो कि है नितिन मलिक, दादासो पुजारी, वैभव कामले, तुषार अदावडे। आरवाईपी की बात की जाए तो आरवाईपी में हमें टोटल छह प्लेयर्स देखने को मिल जाएंगे, सात प्लेयर्स देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले असलम इनामदार, फिर पंकज मोहिते, मोहित गोयत, आकाश शिंदे, संकेत सावंत, गौरव खत्री एंड अभिनेश नटराजन देखने को मिल जाएंगे। तो Puneri Paltan के टीम से कुल 11 प्लेयर्स रिटेन हो सकते हैं, जिसमें से चार कंफर्म है जो कि एग्जिस्टिंग एनवाईपीज है। अब बढ़ते हैं सीजन 9 की चैंपियन Jaipur Pink Panthers की तरफ। तो Jaipur Pink Panthers की टीम की तरफ से एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में रिटेन हो गए Abhijit Malik and Abhimanyu Raghuvanshi. Retain young player की बात की जाए तो आरवाईपी के अंडर सिर्फ एक ही खिलाड़ी रिटेन होगा जो यहाँ पे अंकुश राठी है। एंड इलीट प्लेयर्स की बात की जाए तो ईआरपी के under Arjun Deswal, Sunil Kumar, Reza Mir Bagheri and V Ajit Kumar retain होते हुए दिख सकते हैं। तो टोटल सात प्लेयर्स रिटेन हो गए Jaipur Pink Panthers के अंडर, जिसमें से दो कंफर्म है जो यहाँ पे अभिजीत मलिक एंड अभिमन्यु रघुवंशी है। अब बढ़ते हैं सीजन एट की चैंपियंस Dabang Delhi केसी की तरफ। तो Dabang Delhi केसी के टीम में एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में हमें चार खिलाड़ी देखने को मिलेंगे जो यहाँ पे योगेश दहिया है, मनु देसवाल, आशीष मलिक एंड हिम्मत अंतिल है। रिटेन यंग प्लेयर में सिर्फ एक ही खिलाड़ी देखने को मिलेगा जो है Manjeet Sharma. And elite players की बात की जाए तो दो खिलाड़ी देखने को मिल सकते हैं जो यहाँ पे नवीन कुमार एंड आशु मलिक है। Dabang Delhi की टीम से भी सात खिलाड़ी देखने को मिलेंगे जिसमें से चार ऑलरेडी कंफर्म है, योगेश दहिया, मनु देसवाल, आशीष मलिक एंड हिम्मत अंतिल। अब वीडियो में आगे बढ़े इससे पहले बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज बता देना चाहता हूँ। Pro Kabaddi season 11 का ऑक्शन का डेट कभी भी अनाउंस हो सकता है एंड ना ही सिर्फ ऑक्शन की डेट की बात हो, यहाँ पे जितने भी अपडेट्स आएंगे कोचेस को लेके, एनवाईपी साइनिंग्स को लेके, छोटे से छोटे अपडेट्स आते हैं जिस पे वीडियो नहीं बना सकते, वो आपको हमारे Telegram चैनल पे सबसे पहले देखने को मिल जाएगा। जिन्होंने भी अभी तक ज्वाइन नहीं किया आप ज्वाइन कर सकते हो, वहां पे आपको kabaddi के ए टू जेड अपडेट्स देखने को मिल जाएंगे। दो तरीके ज्वाइन करने के, सबसे पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, अभी आपके स्क्रीन पर शो हो रहा होगा कैसे आप ज्वाइन कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स ओपन कीजिए, जो पहला लिंक दिख रहा होगा उस पर क्लिक कीजिए, फटाफट आप ज्वाइन हो सकते हो। एंड दूसरा तरीका है कि आप Telegram पे जाके simply at the rate sports news seven search कीजिए, सबसे पहले जो चैनल दिखेगा उस पर ज्वाइन कर लीजिए एंड kabaddi के हर एक अपडेट से आप अपडेटेड रहोगे। हमारी अगली टीम है Gujarat Giants की टीम। Gujarat Giants की टीम से एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में सिर्फ एक ही खिलाड़ी रिटेन होगा जो यहाँ पे नितिन मलिक है। रिटेन यंग प्लेयर की बात की जाए तो आरवाईपी के अंडर दो खिलाड़ी रिटेन हो गए, प्रतीक दैया एंड साथ ही में Rakesh Sungroya. And elite players की बात की जाए तो इलीट प्लेयर्स के अंडर रिटेन हो गए सोनू जागलान, सोमवीर गुलिया एंड दीपक सिंह। छह खिलाड़ी Gujarat Giants से रिटेन होते हुए दिख सकते हैं, जिसमें से एक कंफर्म है। अगली टीम है पिछले सीजन की फाइनलिस्ट Haryana Steelers की टीम। Haryana Steelers की टीम से तेरह खिलाड़ी रिटेन हो सकते हैं। एग्जिस्टिंग एनवाईपीएस की बात की जाए तो चार खिलाड़ी है, शिवम पतारे, हरदीप कंटोला, विशाल टेट एंड जया सूर्या एनएस। और वहीं पे रिटेन यंग प्लेयर्स की बात की जाए तो आरवाईपी के अंडर विनय तेवतिया, जयदीप दैया एंड मोहित नांदल देखने को मिल जाएंगे। इलीट प्लेयर्स में हमें राहुल सेतपाल, मोहित कालेर एंड साथ ही साथ आशीष नरवाल देखने को मिल जाएंगे। अभी भी तीन खिलाड़ी कम है, मैं इसलिए बोल रहा हूँ because nominated एनवाईपीज भी हरियाणा की टीम ने अनाउंस कर दिया है, जो कि विकास यादव है, ज्ञाना अभिषेक एंड साहिल नरवाल देखने को मिल जाएंगे। तो सात प्लेयर्स यहाँ पे कंफर्म है, चार एग्जिस्टिंग एनवाईपीज के एंड जो तीन नॉमिनेटेड एनवाईपीज में साइन हुए हैं वो खिलाड़ी हरियाणा के टीम में देखने को मिलेंगे। बाकी आरवाईपी, ईआरपी अभी भी कंफर्म नहीं है। अगली टीम है थ्री टाइम की चैंपियंस Patna Pirates की टीम। Patna Pirates की टीम में एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में तीन खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले है सुधाकर एम, फिर कुणाल मेहता एंड लास्ट में अभिनाथ सुभाष देखने को मिल जाएंगे। रिटेन यंग प्लेयर में एक भी खिलाड़ी देखने को नहीं मिलेगा। एंड वहीं पे एलीट प्लेयर्स की बात की जाए तो एलीट प्लेयर्स पे चार खिलाड़ी देखने को मिल जाएंगे। सबसे पहले सचिन तनवर, संदीप कुमार, कृष्ण धुल एंड अंकित जागलान हो गए। तो ये सात खिलाड़ी हो सकते हैं रिटेन Patna Pirates की टीम से। नेक्स्ट टीम है बंगाल वॉरियर्स की टीम। बंगाल वॉरियर्स की टीम से एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में देखने को मिल जाएंगे महारुद्र गर्जे, आदित्य शिंदे, दीपक शिंदे एंड श्रेयस उम्बरदन। एंड वहीं पे रिटेन यंग प्लेयर्स की बात की जाए तो आरवाईपी में एक ही खिलाड़ी रिटेन होगा जो कि है Vaibhav Garje. And elite players की बात की जाए तो एलीट प्लेयर्स में रिटेन हो गए नितिन कुमार, शुभम शिंदे एंड नितिन रावल। ये आठ खिलाड़ी रिटेन होने वाले बंगाल वॉरियर्स के टीम से। अगली टीम है Bengaluru Bulls की टीम। Bengaluru Bulls की टीम से एग्जिस्टिंग एनवाईपी से रिटेन हो गए आदित्य पावर, अक्षित धुल, प्रतीक गुलिया एंड साथ ही साथ अरुणनाथ बाबू। आरवाईपी की बात की जाए तो रिटेन यंग प्लेयर्स में भरत हुड्डा रिटेन हो गए एंड साथ ही में अमन अंतिल भी रिटेन हो गए। एलीट प्लेयर्स की बात की जाए तो एलीट प्लेयर्स से सौरभ नंदल, सुशील, सुरजीत सिंह, सचिन नरवाल एंड नीरज नरवाल रिटेन हो सकते हैं, जिसमें से चार ऑलरेडी कंफर्म है जो कि एग्जिस्टिंग एनवाईपीज है। अगली टीम की बात करते हैं तो अगली टीम Tamil Thalaivas की टीम है। Tamil Thalaivas की टीम से एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में रिटेन हो गए विशाल चहल, रौनक खार, नितिन सिंह एंड नितेश कुमार। वहीं पे रिटेन यंग प्लेयर्स की बात करते हैं तो आरवाईपी में सात खिलाड़ी रिटेन हो सकते हैं।
जो कि है Narendra Kandola, Sagar Rathi, Sahil Gulia, M Abhishek, Mohit Jhakar, Himanshu Yadav and Ashish Malik. And elite players में भी एक खिलाड़ी रिटेन होगा जो कि है अजिंक्य पवार। अब अगली टीम की तरफ बढ़े इससे पहले मैं आपको बता देना चाहता हूं, अगर आपने CricketGully Fantasy Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया तो बहुत कुछ मिस कर रहे हो। इस Telegram चैनल पे आपको क्रिकेट के फैंटेसी टीम्स देखने को मिल जाएंगे, साथ ही में डेली मैच के प्रिडिक्शन भी किए जा रहे हैं बेस्ट एक्यूरेसी के साथ। अभी इंडिया वर्सेस जिम्बाब्वे का टी ट्वेंटी आई सीरीज चल रहा है, अभी बहुत सारे टी ट्वेंटी लीग्स भी चल रहे हैं क्रिकेट में, तो सभी मैचेस के प्रेडिक्शन एंड साथ ही में फैंटेसी टीम्स भी देखने को मिल जाएंगे बिल्कुल फ्री में। तो आपने ज्वाइन नहीं किया तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक दे दिया जाएगा, जाइए फटाफट CricketGully Fantasy Channel को ज्वाइन कर लीजिए। अगली टीम है यू मुंबा की टीम। यू मुंबा की टीम की तरफ से एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में हमें देखने को मिल जाएंगे सोमबीर गोस्वामी, मुकिलन सनमुगम, गोकुल कन्नन एंड पिट्टू बनवाला देखने को मिल जाएंगे। आरवाईपी की बात की जाए तो मुझे नहीं लगता है कि आरवाईपी से कोई भी खिलाड़ी होगा, अगर हो गए तो शिवम हो सकते। एलिट प्लेयर्स की बात की जाए तो एलिट प्लेयर्स से तीन खिलाड़ी गुमान सिंह, रिंकू शर्मा एंड आमिर मोहम्मद जाफर दनेश देखने को मिल जाएंगे। अगली टीम है U.P. Yoddhas की टीम। U.P. Yoddhas की टीम से एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में देखने को मिल जाएंगे गगन गौड़ा, शिवम चौधरी एंड हितेश। वहीं पे आरवाईपी की बात की जाए तो रिटेन यंग प्लेयर्स में हमें सुरेंद्र गिल, आशु सिंह एंड सुमित सांगवान देखने को मिल जाएंगे। एलिट प्लेयर्स की बात की जाए तो एलिट प्लेयर्स में एक ही खिलाड़ी देखने को मिल सकता है जो कि है नितेश कुमार। ओके, सो आखिरी टीम की तरफ आ चुके हैं। आखिरी टीम है Telugu Titans की टीम। Telugu Titans की टीम से एग्जिस्टिंग एनवाईपीज में देखने को मिल जाएंगे Praful Jaware, Sanjeevi S, Omkar Patil and Ankit Jaglan. RYP में एक भी खिलाड़ी नहीं है एंड वहीं पे एलिट प्लेयर्स में हमें अजीत पवार एंड साथ ही साथ मिला जब्बारी देखने को मिल जाएंगे। तो यह है Telugu Titans के RITAINED PLAYERS, जिसमें से एग्जिस्टिंग एनवाईपीज कंफर्म है। एलिट प्लेयर्स का अभी भी डाउट है कि कौन से प्लेयर्स रिटेन होंगे। सो ये थे सभी टीम्स के Probable Retained Players। 102 खिलाड़ी हो चुके हैं पूरे कंप्लीट। एंड मैं आपको बता दूं सभी टीम पे डिटेल वीडियो बना दिया है। अगर आपको सभी टीम पे डिटेल पे जानना है कि कौन सा खिलाड़ी क्यों रिटेन होगा, कैसा परफॉर्मेंस था पिछले सीजन, कितने सैलरी मिलेगा रिटेन का, तो उसका प्लेलिस्ट आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, उस पर आप क्लिक कर सकते हो। जिसमें से अभी बता दूं एग्जिस्टिंग एनवाईपीज ही 100% कंफर्म है एंड बाकी आरवाईपी भी आप कह सकते हो कि 99% कंफर्म है। एलिट प्लेयर्स टीम पे डिपेंड करता है कि उस खिलाड़ी को रिटेन करेगा या फिर नहीं करेगा, या फिर वो खिलाड़ी चाहता है कि मैं ऑक्शन में जाऊं तो वो खिलाड़ी रिलीज होने वाला है। बाकी आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो एंड कौन से 10 बड़े खिलाड़ी होने वाले हैं अपकमिंग pro kabaddi season 11 के ऑक्शन में, वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो राइट साइड पे शो हो रहा होगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हो। मिलते हैं उसी वीडियोज में। Thanks for watching.